नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jharkhand defence job पे। जी हाँ गाइज, आप सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। जैसा कि फ्रेंड आप सभी को पता होगा, हमारे द्वारा जो न्यूज़ दिया गया था, यानी पिछले कल जो कैबिनेट बैठक हुई थी, तो फ्रेंड JSSC जो नियमावली है बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। तो गाइज आज की जो इस वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, तो आप सभी वीडियो पे अंत तक जरूर बने रहे। तो गाइज कल को क्या कुछ हुआ कैबिनेट बैठक में और किनकी किस टॉपिक पे स्वीकृति दी गई, मैं इस वीडियो में दूध का दूध और पानी का पानी पूरी संक्षिप्त रूप में करने वाला हूं। तो फ्रेंड आप सभी वीडियो पे अंत तक बने रहे। इससे पहले चैनल पे अगर आप नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। आगे की जो भी वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन आएगी, पल पल की अपडेट सबसे पहले यहाँ पर दी जाएगी। तो कल रात से ही बहुत सारे छात्र लगातार मैसेज कर रहे हैं कि सर हमारा जो मैट्रिक है वह CBSE है या JAC है या ISCE है या हम अदर स्टेट से किए हैं। तो दोस्तों सारी कुछ जानकारी देने वाले हैं, साथ ही JSSC नई नियमावली में क्या बदलाव हुए हैं परीक्षा को लेकर वो भी बताऊंगा। तो वीडियो पे अंत तक जरूर बने रहिएगा। साथ ही दोस्तों यदि आप झारखंड के मूलवासी हैं, यदि आप यूपी, बंगाल या किसी या बिहार से किसी भी राज्य से मैट्रिक इंटर किए हैं तो उस छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे या नहीं, पूरी जानकारी दूंगा। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं। तो वीडियो को फ्रेंड लाइक जरूर कर दे। तो गाइस सबसे पहले जो नियमावली जो पास हुई है, कल पांच नियमावली पास हुई है JSSC में, ठीक है। तो सबसे पहले जान ले, जो पहले फ्रेंड परीक्षा आयोजित होती थी क्षेत्रीय भाषा में, ठीक है, जो इंटर या मैट्रिक ये सभी में लागू होंगे, साथ ही स्नातक स्तरीय परीक्षा। तो गाइज उनमें जो लैंग्वेज पेपर है हिंदी, संस्कृत और इंग्लिश, आप सभी ध्यान से सुनिएगा, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत सभी को हटा दिया गया है। यानी पेपर जो दो है फ्रेंड, जिसमें आपका जो रिजल्ट बनेगा मेधा सूची, पेपर जो होंगे फ्रेंड 10वीं 12वीं में वन टू थ्री पेपर होंगे, वन टू और थ्री। लेकिन पेपर टू में इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत को हटा दिया गया है। और पेपर वन में फ्रेंड साठ हिंदी और साठ इंग्लिश जो रहेंगे वो अनिवार्य रूप से रहेंगे, लेकिन पेपर टू में इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत इनको हटा दिया गया है। और पेपर थ्री जो जीके के समान प्रश्न है वो सेम रहेंगे, ठीक है। तो गाइस देखिए राज्य स्तरीय पदों पर जो भी भर्ती आएगी बारहवीं स्तर पर और टेंथ स्तर पर, राज्य स्तरीय पदों के लिए बारहवीं क्षेत्रीय जनजातीय भाषा में किसी एक भाषा का विकल्प रहेगा। यदि आप फॉर्म भरेंगे तो आपको एक लैंग्वेज आनी चाहिए जिसमें आपको रिजल्ट होगा फाइनल। तो देखिए यहाँ पर बारह का जो लैंग्वेज है दिया गया है उड़िया, उर्दू, बंगाली, संथाली, मुंडारी, मुंडा, हो, खड़िया, खुड़ुक, उराव, कुरमाली, खोरटा, नागपुरी, पंचपरगनिया में किसी एक भाषा का परीक्षा विकल्प के आधार पर अभ्यर्थी दे सकेंगे। ठीक है गाइस, जिला स्तरीय जो जिला स्तरीय फ्रेंड जो जिला वाला भर्ती है देख लीजिए, अगर आप मान लीजिए जैसे राजस्व कर्मचारी की जो भर्ती आई थी जिलावार आई थी, तो यदि आप रांची जिला अप्लाई करेंगे या मान लीजिए कोई पश्चिमी सिंहभूम से है या कोई दुमका जिले से है, तो फ्रेंड आप सभी को देखिए यहाँ पर दी गई है, आप सभी को यह लैंग्वेज, यदि आप मान लीजिए रांची से है तो आपको कुड़ुक, खड़िया, मुंडारी या नागपुरी, पंचपरगनिया, बंगला, कुरमाली, ये आप सभी को एक सेलेक्ट करने होंगे, ठीक है, पेपर दो के लिए, और उनमें मेधा सूची में यह जोड़ा जाएगा। ठीक है गाइस, आप सभी समझ चुके होंगे। और तीसरा जो नियम बनाया गया है फ्रेंड, मैं बता दूं, जो स्नातक स्तरीय परीक्षा है, मान लीजिए सीजीएल, सीजीएल का जो फ्रेंड मान लीजिए जो परीक्षा है वह पीटी और मेंस, जो पीटी और मेंस पहले होती थी अलग अलग, लेकिन अब जो कल की जो नियमावली गठित हुई है पीटी को समाप्त कर दिया गया, ठीक है, पीटी को समाप्त कर दिया गया है, सिर्फ मेन एग्जाम होगी, ठीक है गाइस, सिर्फ मेन एग्जाम होगी और मैट्रिक, इंटर, स्नातक सभी में मेन एग्जाम होंगे, ठीक है, और सभी में तीन तीन पत्र एग्जाम देने होंगे, ठीक है गाइस। तो चलिए अब मैं बात करूंगा, तो चलिए हम अब बात करेंगे जो 10वीं या 12वीं झारखंड बोर्ड से किए हैं या अदर बोर्ड से, तो क्या उनको फॉर्म भरने में मौका दिया जाएगा या नहीं। तो फ्रेंड आप सभी ये देख सकते हैं, ठीक है। तो गाइज आप सभी यहाँ देख सकते हैं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, ठीक है, अभ्यर्थियों को आयोग आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक स्नातक अथवा समकक्ष उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। यानी फ्रेंड कोई भी अगर भर्ती आती है तो उस डेट में आपका जो प्रमाण पत्र है पास होना अनिवार्य रहेंगे, चाहे वो मैट्रिक हो या इंटर या स्नातक, सभी में लागू रहेंगे। साथ ही उक्त अनिवार्य योग्यता अतिरिक्त अभ्यर्थियों को मैट्रिक कक्षा या इंटरमीडिएट कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। तो गाइस देख सकते हैं 10वीं और 12वीं यदि आप झारखंड से किए हैं, चाहे कोई भी बोर्ड हो, चाहे JAC हो या CBSE हो, तो यदि आप झारखंड के मूलवासी हैं, ठीक है, मेरे बात को ध्यान से समझिएगा, यदि आप झारखंड के मूलवासी हैं, ठीक है, और आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं, या आप JAC से किए हैं, चाहे CBSE, चाहे कोई भी बोर्ड हो, झारखंड से होना अनिवार्य है, तो आप फॉर्म फिलअप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल कर सकते हैं। अब चूंकि बात है उन छात्रों की जो झारखंड के मूलवासी हैं, झारखंड के वह मूलवासी हैं, लेकिन किसी कारणवश वह अलग स्टेट में मैट्रिक या इंटर किए हैं, क्या वह फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे? जी हाँ दोस्तों, वह भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन उनके लिए नियम शर्तें हैं। मान लीजिए आप बिहार से किए हैं मैट्रिक इंटर, और यदि आप कोई भी छात्र, मैं सभी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, इस कैटेगरी से एसटी, एससी, ओबीसी, मान लीजिए आप एसटी, एससी, ओबीसी कैटेगरी के हैं, यदि आप बिहार से किए हैं मैट्रिक और इंटर, तो फ्रेंड आप झारखंड में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन शर्तें यह है कि आप सभी को जो फॉर्म फिलअप करने समय आपको एसटी, एससी, ओबीसी जो आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट बनता है वो अनिवार्य रूप से लगेंगे, ठीक है। अगर आप वो देंगे तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों झारखंड के जो ये जो फैसले, जो नीति जो फ्रेंड कैबिनेट में स्वीकृति गई है, ये झारखंड में, झारखंड के हित के लिए बनाया गया है। मैं इस जो फ्रेंड कैबिनेट जो कल जो स्वीकृति मिली है ये झारखंड के हित के लिए है। तो मैं बता दूं, यदि आप एसटी, एससी या ओबीसी है, यदि आप अदर स्टेट से किए हैं तो आप झारखंड के कोई भी फॉर्म आएंगे मैट्रिक इंटर अप्लाई कर पाएंगे। अब चूंकि रही बात जनरल कैटेगरी वालों के लिए, अब मान लीजिए कोई जनरल के अभ्यर्थी है, ठीक है, मैं जनरली की बात कर रहा हूँ, वो यदि झारखंड से किए हैं कोई भी बोर्ड से, तो वो तो फॉर्म अप्लाई बिल्कुल करेंगे, ठीक है। यदि मान लीजिए यदि आप झारखंड से हैं और जनरल हैं, ठीक है, और आप किसी कारणवश बिहार, यूपी या किसी अन्य राज्य से आप मैट्रिक इंटर किए हैं, तो गाइज आपको एक शर्त पे फॉर्म भरने को दिया जाएगा, यदि आपके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है, यानी आपके फ्रेंड झारखंड में ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बन रहे हैं तो तो ही आपको फॉर्म भरने दिया जाएगा, ठीक है, नहीं तो आप वंचित रह जाएंगे, ठीक है। ऐसे सभी कैंडिडेट हमारे अनुसार 99% अभ्यर्थी जो झारखंड के मूलवासी हैं वह फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। हमारी बातों को आप समझ चुके हैं। जो भी झारखंड से मैट्रिक इंटर किए हैं, यदि आप झारखंड के मूलवासी हैं या झारखंड से किए हैं तो आप भर ही पाएंगे। यदि आप किसी कारणवश बिहार से किए हैं तो आपको S T, S C, O B C के सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, आप सर्टिफिकेट देंगे, आपको फॉर्म भरने दिया जाएगा, ठीक है। और जो जनरल के छात्र हैं, सामान्य वर्ग के छात्र, यदि आप झारखंड के मूलवासी हैं, मैं फिर से बता दूं, और आप किसी कारणवश दूसरे स्टेट से किए हैं तो आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट्स चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को कोई भी 10वीं 12वीं के अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है गाइज। और अगर आप चाहते हैं कि पूरी डिटेल्स के साथ जानकारी दूं तो आप सभी कमेंट जरूर कीजिए कि मैं लाइव सेशन में आऊं, ठीक है। तो आप सभी एक कमेंट सेशन में करते हैं कि सर आप लाइव सेशन में आज रात 8 बजे जरूर आइए, तो मैं सारा कुछ जानकारी दूंगा वहाँ तत्काल। आप सभी के लिए यही एक अपडेट थी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, दोस्तों पर शेयर करें।